नमस्कार मैदाव। सिटी न्यूज मजफरपूर में आप सबी दर्शकों का स्वागत है। खबरों की और बढ़ने से पहले आए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्ख्यों पर। हेडलाइन के प्रायोजक हैं आवासिये उज्वल विद्यापीर। दच्चों के भविश्य के लिए एक कदम हमारे साथ बढ़ें। उतने वाली गिरोग के दो आपरादी को किया ग्रिफ्तार। तो ये थी आज की मुख्य सुर्ख्यां अब खबरे विस्तार से। अगर आपके पास भी वहान है तो हो जाए साथधान। कहीं आपके भी तो गारी में डुब्लिकेट मोबिल नहीं डाला गया। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि मुख्यवर्पुर में डुब्लिकेट मोबिल के काला बजारी का भांडा फुर हुआ है। जिसमें कई ब्रांड के कमपनी के मोबिल आईल हैं जिसको नगर थाने की पुलीस छापे मारी करते हुए जब किया है। जिसकी जाच की जा रही है कि ये वास्तों में डुब्लिकेट है या नहीं। दरसल शुकरवार को बंगाल से आई एक कमपनी टीम की सुचना पर मुझफरपुर पुलीस ने नगर थाना छेदर के गोले रूट के एक दुकान और उसके गुदाम से भारी मात्रा में कई कमपनी की डुब्लिकेट मोबिल आईल को जब किया है। इस दोरान नगर थानी की पुलीस ने दुकानदार और उसके स्टाफ को हिरासत में लिया है जिससे पूश्टाच की जा रही है। कमपनी को सहयोग करते हुए भारी मात्रा में आईल जब किया जिसकी गिंती की जा रही है। गोलाबान रोड में रजीश की दुकान है। वहाँ पे उन्होंने दुकान और गोद्राम में दुप्लिकेट वाइल की गोद्राम रखते हुए हैं। दुक्री करते हैं। उसी के सुचिना पर नगल ठाने की पूरिश ने उनको सहयोग गया। अब सहयोग में वहाँ पर जाकर छापा मारी की गई। छापा मारी में दो सारा मोबिल ब्रामत हुआ है। किसे अब कांटिंग की जा रही है। इतना मोबिल है। इसमें विभिन Subscribe स्सुक्री कहिते हैं। और फिछ कउपी राम मडल और ऌड़ है। साल का पहुए हम पीर्स करके। बिशन गर्मी में वाड नमर 13 के करपुडी महले में एक महिनी से लोग पीने की पानी को लेकर काफी परिशान है गर्मी की तपिस के बीच मुझपरपुर के सहरवासी पेजल संकर से जूज रहे हैं। जलापुर्ती योजना एवं नल जल योजना के नाम पर करोरो रुपए खर्च करने के बाद भी नगर निगम सहर के एक चोथाई अवादी की पानी की जरूरतों को पूरा करने में बीफ पल रहा हैं। जलापुर्ती पंप हाउस निर्मान की पांच योजनाई धेर महा से अचार सहिता में फसी हुई है। वही तापमान में वृद्धी से आम आदमी की मुश्किले बढ़ी हुई हैं। जिसके कारण से सहरी छेत्रों और ग्रामी छेत्रों में पानी के भूफ ज अखारा घार करपूरी नगर मुहले में में भी पानी की काफी समस्या है। इस्थानिये लोगों ने बताए कि महीनों से नल में पानी नहीं आ रहा है। हाला कि इस इलाके में नल जल योजना का काम भी पूरा हो चुका है। फिर भी हम लोग पानी के लिए इधर उधर भट सकते हैं कई बार अस्थानिये पार्षद से सिकायत की और नगर निगर में भी सिकायत की मगर हमारी समस्या सुनने वाला कोई नहीं है अभी नहीं है नहीं है टृएंगा में इपना पार या त事 घर नहीं है रूएगा है शूएपजय घर अधर गहीं हीा इ। तो नदी में जागा तो बचार बचाशा डूब जागा धर दागा तो तक रूद काम देगा सवकार वोट लेने मुला साव राता है पाइंदे मुला आज तक पॉंट किये है तो बोला जाब करेंगा करेंगा उंको सप्राइब बंद हो पाने के वोट फोन जीचे उंका फूसर फोतो घीची ए अपारसा को कंप्लेंड किया तो क्या बोलें भूला जाब करेंगा कारेंगा वना किया है तो दो मैना से पानी चल ला तो वह बाइटी लेकि जा रहा है जहां जहां जो सुब रस्ताव नजर आता पानी किसी का मोटर चल ला किसे से मर्सुन चल आपका अर का का है बिल्कुल नहीं आता है शुबह देता है तुब मोटा मोटी दस मिनट के लिए पानी के काम कर रहे हैं नाला का सुभीदा ना पानी का सुभीदा लाइन कर जाता है सदर ठाना छेतर के एनेच पर अग्यात वहन की चपेट में आने से दो बाइट सवार युवा की दर्दनात मौत हो गई मुझफरपुर में रफ्तार का कहल रुखने का नाम नहीं ले रहा है ताजा मामला सदर ठाना छेतर के एनेच का है जहां शुकरवार को अग्यात वहन की ठोकर लगने से दो बाइट सवार की दर्दनात मौत हो गई घटना के बाद मौके पर अफरात तफ़री मच गई सुचना के बाद पहुची सदर ठाने की पुलीस दोनों के शौक को कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए एसके एमसेज भेज दिया मिर्तकों की पहचान बेतिया की रहने वाले तब्रेज बैठा और दूसरा मिर्तक पारू का रहने वाला रुहित कुमार है जो प्येजी में काम करता था और वो भगवानपुर की तरफ से आ रहा था इसी बीच पीछे से आ रही अग्यात वहाँ ने जवर्दस्थ ठोकर मार दिया जिससे दोनों की मौके पर ही मौत हो गई उसकी ने देखा नहीं और दोनों को ऐसा मारा कि दोनों स्पोर्ट डेथ हो गए नहीं वो उसका मुवाइल मिर्तक लोगों का मुवाइल अस्तानिय थाने के पास है और वो गारी यहीं टी ओपी पर लगी हुई है अब वो परसासन का काम है जी यह लगा के लगातार डिये भी के पास विया नियंत्रित गारी निसनल अले पर काफी मतलब तेज गती से चल है जिसके कारण आए दीन ऐसी घटना घट रही है मोर्साइकिल आप पाची से थे दो आदमी सवार थे हैं ऐसा कोई नहीं देखा है हम नहीं बता पाएंगे दो लोग थे हैं पाची से लेकिन दोनों आदमी स्पोर्ट डेथ हैं कौन सी बस से खटना हुई है बस या ट्रक् लेते तेज आंधी के साथ जहमा जहम बारिश हुई बारिश काफी तेज हुई हाला कि बारिश महज आदे घंटे ही हुई है बारिश को देखकर लोगों ने रहात की सास ली जिले में कई दिनों से पढ़चंड गर्मी से लोग काफी बेहाल थें रात में लोग चैन की निन पुलीस ने चापे मारी कर रहागीरों से लूट पार्ट करने वाले गिरों के दो सक्री सद्दसे को हत्यार के साथ गिरिफतार किया। मुझदफरपूर में रहागीरों से लूट पार्ट करने वाले दो शातीर अपराधियों को पुलीस ने गिरिफतार किया है। जिसके पास से एक देशी कट्टा, चाको और दो जिन्दा कार्टूस साथ में लूटी गई बाइक को पुलिस ने बरामत किया है पुरे मामले पर एडिशनल एस पी, इस्ट सहरियार अख्तर ने बताया कि बोचहात हाने की पुलिस ने करनपूर उतरी गाउं के एक लिची बगान से हाईवे पर लूट पार्ट और चिन्ताई की वारदात की योजना बना रहे दो अपराधी को ग्रिफतार किया है पुलिस को देख मौके से एक अपराधी फरार हो गया ग्रिफतार अपराधी की पहचान विकास कुमार और सचीन कुमार के रूप में हुई है जिनके पास से आवैद हत्यार और कार्टूज के साथ चाको मोबाइल और बाइक भी ब्रामद हुई है वहीं एक शातीर अपराधी विकास जिनके उपर दो थाने में अपराधी मामला दर्ज है कल दिनांग 35.2024 को तीन बच के 40 मिनट शाम में थाना ध्यर्ष बुच्छा को सुचना मिली कि कॉन्डपुर उत्री हाइज स्कूल है भुच्छा में वहां से करीब 200 मेटर दच्छन पस्चिम में एक लिची का बगान है वहां पे तीन अपराधी किसी अपराधी खटना को इंजाम देने के लिए हधियार के साथ वहां पे मौजूद है इसी सुचना के आलोक में धाना ध्यक्ष और अनपुलिस पदाधी कारी और पुलिस बल के साथ इसी गाची में पहुंचे तो वहां से पुलिस बल को देखके तीनों अपराधी जो है मौटर सैकिल वहां पे खड़ी थी लेके भागने लगे जिसमें से दो अपराधी बरामत किया गया और एक अपराधी जो है सूरज जो बोच्छा थाने का रहने वाला है वो फरार हो गया इसमें विकास कुमार पहले भी कई बार जेल जा चुका है बोच्छा थाने से भी गया है और यहियापूर थाने से गया है पुढ़नी में 2021 में कि किसी मुख्या को उपर इसमें बोली फायर की थी लेकिन वो बाल बाल बज गये थे और 2022 में बोच्छा में लूटी मोटर साइकल भी इसके पास से बरामत हुई थी और यहियापूर में भी जेल गया है लेकिन कांड़ भी हम लोग उसको खुजवा र वक्त हो चुका है एक छोटे से ब्रेक का बने रही हमारे साथ देखते रहे है सिटी न्यूज मज़फर पूर प्रेस्ट के साथ बैंक से फाइनिसिंग की भी सुबिदा उपलब्द है तो देड़ मत कीजिए एक बार हमारे यहां अवश्य पधारे हमारा पता है मिठनपूरा नरायनपूर रोड अपोजिट वेशाली मैनेजमेंट कॉलेज और हमारा मुवाइल नंबर है 933-49-00888 और हमारा दूसरा नंबर है 700-04-320580 अरो के समय और इस लगन के अफसर पे मैं मनीश कुमार यूए एसोसेट का प्रोप्राइटर हमारा नील कमल का फरनीचर का सोरूम है इस्क्लूसिब जो मिठनपूरा चौक पे इस्थगित है अरे हां उचीना का चिमनी और जो गैस चुला है उसकी एक बिस्त्रित रेंज है मॉडलर में हडी डिसकाउंट से हमारे हां सोफा पर डाइनिंग टेबल पर सो सभी लोगों से मेरा यही निवेदन है जो 2-3 सालों से आप लोगों का हमें प्यार मिलता आ रहा है हमारे हां फ हमारे ओफर्स का लाव ले और हर खड़ीदारी पर हम लोग एक सुनिशी तुपहार भी दे रहे हैं गर्मी में अपने पूरे परिवार के साथ मस्ती करना चाहते हैं तो चले आईए वाटर वैली में जो की कच्ची पकी चौक से 2 किलोमेटर दूर शेट पर एनच के समीट स्थित है शेहर के लोग यहां मोटर साइकल और कार से काफी आसानी से पहुँच सकते हैं यहां आप अपने परिवार के साथ फुल मस्ती कर सकते हैं वेब फूल रेन डान्स के साथ भव्य वाटर फॉल बनाया गया है छोटे बच्चों के लिए कई प्रकार के स्लाइट्स बनाए गये हैं जहां बच्चे अपनी मस्ती में डूप जाएंगे इसके अलावे खाने पीने के लिए बहतरी सुविधाय उपलब्ध है जहां पूरे परिवार के साथ व्यंजनों का लुप उठा सकते हैं तो देर मत कीजिए गर्मी में मस्ती उठाने के लिए वाटर वैली तुरंत पहुँचे हमारा पता है वाटर वैली एनच 28 शेरपुर मुझदफरपुर हमारा कॉंटाक्ट नंबर है 6202584955 लगातार दस वर्चों से विविट पढ़ी शौमे सरवशिष्ट परिनाव हम है आगासी एमिटब विद्यापीर मुझदफरपुर इस स्कूल के सरवशिष्ट कोचिंग पैटर्र से बच्चों को पढ़ाया जाता है प्लेस ये दस्मीत की पढ़ाई शौक्ष बातावरण में कराई जाती है यहां आगुनीक छात्रावास की विवस्ता है उजवर्ट विद्यापीट का मुझद देश, रांग रिश्टी मिशन, नबोदे नेतरहार्ट, सानिक स्कूल, सिंध्या कन्या विद्याले जैसे अनेक भातवर्ष के परतिश्चित विद्यालों में कुशर परशिक्षित अलभवी एक शेहर के सर्वशिष्ट सिक्ष को द्वारा तैयारी कराई जाते हैं लेड़ इकड़ में फैला इस स्कूल का वाहतवर का स्विशान्त है फ्री कंप्यूटर क्लासेज, साइंस लैड और स्मार्ट क्लासेज है साथी इंडोर और आउट डिल गेम के भी विवस्ता है तो अपनी बच्चों की लक्ष की सपनों को पूड़ा कराना चाहते है तो आज ही आवासी उज्वन विद्या पीठी में अपनी बच्चों का नामंखिन करा अपने सपनों के आश्या को दे एक नई पहचान माभवानी डेक और प्रावेट लिमिटेट के साथ जो है और्थराइज डिस्ट्रिब्यूटर आप कजारिया देश की मिट्टी से बनी टाइल से देश को बना देश और जहां मिलती है सभे प्रकार के इंडियन और इंपोर्टिट ग्रेनाई माभुल सैनिटरी एवं कोटा स्टोन का अनोखा एवं आकरजग संग्रे माभवारी डेक और प्रावेट लिमिटेड मतलब अकम्प्लीट फ्लोर सिलुशन्स न्यू जीरो माइल दादर रोड मुजफर पूर कॉल डबल नाइन थी फोर सेवन पाई त्री ट्री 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 ट्रीपल वन ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी दर्शुकों का स्वागत है आए रूख करते हैं आगे की खबरों के ओर विशन गर्मी की बीच एएएस ने धीरे धीरे पैर पसारना शुरू कर दिया मरिजों की संख्या पहुंची 20 बिहार में मौसम बदलाओ और गर्मी बढ़ने के साथ ही एक बार फिर से चमकी बुखार के मामले बढ़ने लगे हैं बिती एक सफता में आठ केस की पुष्टी हुई है जिसके बाद S.K.M.C.H. के P.I.C.U. वार्ड में इस वर्ष A.E.S. की संख्या बढ़कर 20 हो गई है चमकी बुखार के फिर से मामले बढ़ने लगे हैं इसके M.C.H. मेडिकल कॉलेज के P.I.C.U. वार्ड में भरती एक बच्ची में A.E.S. की पुस्टी हुई है इस दोरान तेज बुखार को लेकर आदा दर्जन बच्चे इलाज के लिए भरती हुए हैं वहीं अब तक P.I. I.C.U.S. की M.C.H. में 20 बच्चे A.E.S. से परभावित हुए हैं इनमे 11 बच्चे मुझफरपूर जिले के हैं जबकि अन्ने 9 बच्चे अन्ने जिलो के हैं जो सिधा मरी के 3, शिवहर के 2, पुर्वी चमपारन के 2, गुपाल गंज के 1 और वहिशाली जिला का रहने वाला एक बच्चा है नोडल अधिकारी डॉक्टर सतीश कुमार ने बताया कि मुझफरपूर जिले के कट्रा परखंड के एक 4 वर्ष के बच्चे में A.E.S. की पुष्टी के बाद जिले में कुल मरीजों की संख्या बरकर इगारा हो गई है अब तक कुल 20 बच्चों में A.E.S. की पुष्टी हुई है जिनमें की नौ बच्चे अन्य जिलों के शामिल हैं सभी को ठीक होने के बाद घर भेज दिया गया है जिले में गर्मी बढ़ने के साथ ही चंकी बुखार बढ़ने के कारण स्वास्त विभाग एक बार फिर से अलट मोट पड़ा गया है उस 11 केसेज में आपका दो के जो है वो जहां से एक कट्रा से एक मिनापूर से दो उच्छी तरह से मुसाही से शक्रा से सराइया से इस तरह से टूटल 11 केसेज हैं मुझाफरपूर जी लेकिन स्केम्सेज में पर कितने मरी जा चुके हैं इसकेम्सेज में डाटा देख रहा हैं उसमें कुल 20 केसेज आ चुके हैं जिसमें 11 केसे मुझाफरपूर के दो इस चंपारन के तीन सीथा मरी के दो सीवर के एक वैशाली और इंक पालगर से और अभी क्या पूचिस के देन सारी हैं देखें गर्मी कीस्तों से बजन पर रही है मगर हम लोग इंटर्सेक्टर बाटक डीम सर और डीजी सर के अधर्स्ता में जो हुई है बहुत इस्टिक आगया है कि चेत्र में हल्कोई एक्टिव रहेगा जीविका का और आगम बारि परखन पडिवर्तन कारी परणम्रीक सिप्षक संके परदेश अध्यक्ष ने आरूप लगाया है कि मेरी हत्या करने की शाजिश हो रही है निलंबन के बहाने मेरी हत्या कराने की शाजिश की जा रही है खुदपूर सविधान से उपर ना समझे कोई भी पदादीकारी मिरे साथ किसी परकार की आपने ये घटना घटी तो उसके लिए केके पाठक और मुझफरपूर की जिला सिच्छा पदादीकारी तथा जिला कारिकरम पदादीकारी जिमेदार होंगे ये आरोप परिवर्तन कारी पररणबिक सिच्छक संग के परदेश अध्यक्ष वशिधर ब्रिजवासी ने लगाया है परखन नियोजन इकाई मरवन द्वारा किये गए निलंबन के बाद अपने आवास पर प्रेस कॉन्फरेंस आयोजित कर उन्होंने मीडिया के माध्यम से सवाल किया कि परखन नियोजन इकाई मरवन अपने छेतरा दिकार से बाहर अवास्तित परखन संसादन केंदर सक्रा में उनका निलंबन मुख्याली कैसे तह कर सकती है ग्यातों की नियोजित सिछकों का नियोजन एकाई के बाहर अस्थाना तरंग भी नहीं किया जा सकता उन्होंने आरोप लगाया कि शाजिश के तहट उन्हें निलम्बित कर सक्रा बी आरसी में युगदान का आदेश दिया गया है ताकि रास्ते में आने जाने की करम में उनके साथ अपनी घटना को अंजाम दिया जा सके उन्होंने प्लीस परशासन से सुरक्षा की मांग करते हुए आशंका जताई है कि आने जाने की करम में रूड एक्सिडेंट कराकर या अपराधियों का सहारा लेकर उनकी हत्या कराई जा सकती है। पूरे बिहार की जंता के लिए इससे बड़ा सर्मना कुछ हो नहीं सकता है। इससे कैमरा के सामने उसके लिए आपको भी फांसी होनी चाहिए। और इन्हें भी फांसी चाहिए। तभी न्याय हो सकता है एक पक्षिय नहीं चलेगा। प्रखंड में आपको जहां बनाना है बना दीजिए। आपको फसाने की साजिस है। आपको फसाया जा रहा है आप पर दवाव डाल करके। कोट में जब हम जाएंगे तो फिर आप ही को जवाब देना पड़ेगा। इसलिए आप किसी के दवाव में काम न करें। और अगर निलमन मुख्याले हमारा आप चेंदि नहीं करेंगे। वरसी सिटी में कोई भी अप्रिया घटना घटेगी। इसके जिम्यवार के के पाठक होंगे। मुझफर उठके डियो हंगे। मुझफर उठके डियो हंगे। और यहां का जिला प्रसासन होगा। तमाम लोगों से मेरा अमरोध है कि हमको आप नयाय दीजे। और प्रेस मीडिया के साथ माध्य। पटना में हुए छात्र संक्य अध्यक्ष की। हत्या की विरोध में लोच्पा छात्र संक्य सद्धस्य। ने शहर में नयाय मार्च निकाला। बीती दिनों पटना विश्विद्याले अंतरगत। पटना लॉग कॉलेज केंपस में चात्र हर्शिराज की निर्मम हत्या को लेकर आज सर्धानचली सबासा पैदल नयाय मार्च का आयूजन किया गया। सर्वर पर्थम उपस्थित सभी लोगों ने हर्शिराज के तैलिक चेत्र पर पुश्प अर्पित कर एवं दो मिनट का मौन रखकर हर्शिराज को सर्धानचली अर्पित किया। तत्पस्थाथ सब लोगों ने पैदल सरीय कंजित टावर के पास तक नयाय मिलने के लिए पैदल मार्च किया। कारिकरमी लोचपर रामविलास के महानगर अध्यक्ष साहू पोखर सेवादल के सनरक्षक एवं सायन कुनाल फैंस कलब की अध्यक्ष समराट ने कहा कि बिहार सरकार एवं मानिने मुख्यमंत्री स्री नितिष्ट से निवेदन करताओं की आपके शुशाशन को मजबूत कर करके इन सबी अपरादियों के घर पर बुल्डूजर चलाना बहुत जरूरी है और सब को ऐसी सजा इस पीडिट ट्रेल चला करके ये सजा बिहार के सबी अपरादियों के लिए सबख हो जाए कि आगे से कोई भी इस तरह से किसी मासूम और निर्दोष छात्र की हत्या करने से पहले सौ बार सोचे साखी साथ उन्होंने मांग किया कि विश्विद्याले परशासन एवं बिहार सरकार को पचास लाख मुआफजा एवं हर्शिराज के परिवार से किसी एक व्यक्ति को सरकारी नौकरी अविलम देने का काम करे और जब तक अपरादियों की ग्रफतार नहीं होगी तब तक सरक से लेकर सदन तक शंघर्ज जारी दहेगी अपरादियों की ग्रफतारी हो रही है हमारे विहार के मानिये मुख्यमंतरी हमेशा कहते हैं कि ना हम किसी को पचाते हैं ना किसी को पसाते हैं अब अपने मानिये मुख्यमंत्री सीश इसे लगातार हम लोग ये मांग कर रहे हैं कि जब तक एकेक अपरादियों की गिरफतारी नहीं होगी और अपरादियों की गिरफतारी के साथ 3 जब तक एक अपरादी के धर पे बुल्डोग बैसाली जिला के पत्रकार अजीत विया के पूत्र हर्स राज की पटना लोग ले में दिन दहारे 15 बदमासों ने निर्मम हत्य कर दी जो की बहुत दुखती सरा छात्रों की हत्य करना लोग कोलेज परिशर में यह बहुत दुख यही होता है समापत अब मुझे और मेरी पूरी न्यूस टीम को दीजिए अजासत कर फिर मिलेंगे आप से शहर की तमाम खबरों के साथ नमशकर